ito barrage के गेट न खुलने के मामले में आपके वरिष्ठ उपाध्यक्ष anurag dhanda ने दिया बड़ा बयान। उन्होंने कहा कि दिल्ली को डुबोने और अरविंद केजरीवाल को बदनाम करने की साजिश अब बेनकाब हो गई है। अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई से साबित होता है कि साजिश हुई थी। अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई करके manohar lal khattar अपना पीछा नहीं छुड़ा सकते। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने सीधे तौर पर बताया है कि गेट ना खुलने की जिम्मेदारी हरियाणा सरकार की थी। गेट ना खुलने की वजह से दिल्ली में पानी का स्तर पंद्रह फीसदी तक बढ़ा। इस पूरे मामले की जांच अभी भी जारी है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस मामले में मुख्यमंत्री की क्या भूमिका है, इसके ऊपर भी जांच होनी चाहिए।
दिल्ली को डुबोने की और अरविंद केजरीवाल जी को बदनाम करने की हरियाणा सरकार की साजिश अब पूरी तरह से बेनकाब हो चुकी है। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट के बाद हरियाणा सरकार ने चीफ इंजीनियर को सस्पेंड किया है, तीन अन्य अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की है, जो साफ तौर पे दिखाता है कि कोई ना कोई साजिश तो उस वक्त जरूर की गई थी आम आदमी पार्टी को बदनाम करने के लिए, दिल्ली को डुबो करके अरविंद केजरीवाल जी को बदनाम करने के लिए। लेकिन सिर्फ अधिकारियों के ऊपर कार्रवाई करके इससे अपना पीछा नहीं छुड़ा सकते हैं मुख्यमंत्री manohar lal khattar जी। जब वो पहले हर चीज में आगे आकर के ये कह रहे थे कि दिल्ली सरकार को जानकारी नहीं है, आम आदमी पार्टी को जानकारी नहीं है, ये हम जो भी कर रहे हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, तो अब जब फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने साफ तौर पे बता दिया कि उन गेट के ना खुलने के, बैराज के जो पांच गेट नहीं खुले, उसकी सीधी जिम्मेदारी हरियाणा सरकार की है और पंद्रह फीसदी वाटर लेवल उन गेट के ना खुलने की वजह से दिल्ली में बढ़ा, जिसकी वजह से कई सारे इलाकों में बाढ़ आई। hathnikund barrage पर भी ईस्टर्न और वेस्टर्न कैनाल में पानी का ना छोड़ा जाना ये साजिश का हिस्सा है और इस पूरी साजिश को सिर्फ अफसर मिलकर अंजाम नहीं दे सकते। इनके पॉलिटिकल बॉस कौन थे, इनको ऊपर से आदेश कहां से मिल रहा था, इनको शय कहां से मिल रही थी, इस बात की भी जांच होना बहुत जरूरी है। मुख्यमंत्री manohar lal khattar अपनी भूमिका, अपने बयानों की वजह से खुद इस पूरे मामले में संदेह के घेरे में हैं। उनकी भूमिका की भी जांच होनी चाहिए कि क्या जानबूझकर साजिश करके दिल्ली को डुबोने की साजिश हरियाणा सरकार ने की थी और manohar lal khattar जी जो मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के, उनकी इसमें क्या भूमिका इस पूरे मामले में, इसकी भी जांच होनी चाहिए। सिर्फ अधिकारियों पर ठीकरा फोड़ने से काम नहीं चलेगा।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arthparkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।